दोस्तों, जब भी आप म्यूचुअल फंड में पैसा अपना इन्वेस्ट करते हैं तो बहुत बार आपके दिमाग में आता होगा, आप बहुत बार ऐसा सोचते होंगे कि आपको पैसा जो है वो लमसम इन्वेस्ट करना चाहिए या एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट्स करनी चाहिए। और बहुत बार आपने जब सर्वे किया होगा तो आपने भी यही पाया होगा रिज़ल्ट कि आपको अपना पैसा एसआईपी के थ्रू ही इन्वेस्टमेंट्स करना चाहिए। उसका रीज़न, उसका one of the major reason ये है कि मार्केट, देखिए most of the time market जो है वो आपको हमेशा जिगजैग पैटर्न में काम करता हुआ मिलता है, राइट। कभी उन्नीस पाँच सौ से उन्नीस सात सौ चला गया तो वापस उन्नीस छः सौ आया, फिर वापस उन्नीस छः सौ से उन्नीस आठ सौ हुआ, तो मार्केट धीरे धीरे स्लाइटली स्लाइटली ऊपर की तरफ मूव करता है या मार्केट धीरे धीरे स्लाइटली नीचे गिरता है। बहुत कम टाइम ऐसा देखा जाता है कि बाज़ार जो है शार्प स्विंग लेता है या तो ऊपर की तरफ और या फिर शार्प डाउनफॉल बाज़ार में नीचे की तरफ देखने को मिलता है। शॉर्ट टाइम, शॉर्ट टाइम पीरियड की बात कर रहा हूँ। नहीं तो अगर आप लॉन्ग टर्म में मार्केट को देखेंगे तो बाज़ार धीरे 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 अपनी ऊंचाइयों को छूता है और धीरे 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 जो है वहाँ से करेक्शन लेता है। सो, uh, uh, जो मार्केट के एक्सपर्ट हैं वो भी हमेशा एसआईपी को ही सबसे बेस्ट जो है मॉडल मानते हैं मार्केट में पैसा लगाने के लिए, राइट। बिकॉज uh, आपने अगर अपना एसआईपी uh, किसी भी मंथ स्टार्ट किया तो उस महीने हो सकता है कि बाज़ार जो है वो वन साइड ऊपर की तरफ रहा हो, लेकिन नेक्स्ट मंथ में अगर बाज़ार जो है वो एकदम से डाउनफॉल पे चला जाए तो अगर आपने लास्ट मंथ ही पैसा अपना इन्वेस्ट किया है म्यूचुअल फंड में, जहाँ पे कि लंबे समय में आपको बेटर रिटर्न्स देखने को मिलती हैं, तो ऐसे टाइम पीरियड में आप कई बार पैनिक होके जो है अपना लॉस बुकिंग करके बाहर निकल आते हैं स्टॉक मार्केट से। सो बेटर वुड बी कि एसआईपी के थ्रू पैसा लगाएं, लेकिन एसआईपी के थ्रू पैसा लगाने के लिए आपको वन ऑफ द मेजर की ऐसी कौन सी है जो आपको ध्यान रखनी चाहिए म्यूचुअल फंड में। देखिए, अभी तक आपने सुना होगा CAGR के बारे में, compound annual growth return, right. आप CAGR को चेक करते होंगे, CAGR बेसिकली है क्या है, let me share with you. लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा एक और मेजर की ऐसा है जो कि अलग ही रोल प्ले करता है जब भी आप म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं, उसे भी एनालाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं बात कर रहा हूँ XIRR के बारे में, यानी कि extended internal rate of return, right. So आज हम बात करेंगे डिटेल में CAGR और वर्सेस XIRR के बारे में। मैं आपको डिटेल में एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा कि दोनों में बेसिकली फ़र्क क्या है। लेकिन ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट और ज़रूरी इसलिए है अगर आप पैसा अपना म्यूचुअल फंड में लगाने की सोच रहे हैं और या फिर आपका पैसा ऑलरेडी म्यूचुअल फंड में चल रहा है कि जिस फंड में आपका पैसा चल रहा है तो उस फंड का CAGR और XIRR क्या है, तो और उसमें से कौन सा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो आपको एनालाइज करना चाहिए, तो वो मैं आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को अगर आप पूरा वॉच करेंगे, देखेंगे, तभी आप इसका वैल्यू समझ पाएंगे कि CAGR और XIRR में क्या फ़र्क है और हमें इसका एनालाइज कब करना चाहिए, राइट। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, जिसमें कि अभी what is CAGR, compound annual growth return. So it is simple, आपने बहुत बार सुना भी होगा कि एनुअल जो ईयरली ग्रोथ है आपके इन्वेस्टमेंट्स किए हुए फंड्स की, तो एंटायर पीरियड में जितने जब भी आपने पैसा लगाया, so that is called CAGR, right. Let's take an example कि आपने मार्केट में साल 2010 में आपने इन्वेस्टमेंट किया, राइट, 10 लाख रुपए का आपने इन्वेस्टमेंट किया। आप इसको अगर एग्जाम्पल के साथ समझेंगे तो आपको दोनों ही फैक्टर बढ़िया तरीके से समझ में आ जाएंगे कि मैं आपको एक्सप्लेन क्या करना चाहता हूँ। तो साल 2010 में आपने पैसा लगाया, मान लीजिए 10 लाख रुपए। साल 2022 में आपको 18 लाख रुपए का जो है टोटल पे आउट रिसीव हुआ या आपने उसको रिडीम कर लिया अपनी इन्वेस्टमेंट्स को। अभी आपकी जो एब्सोल्यूट रिटर्न बनती है that is 80%, कोई भी बता देगा, राइट, कि 10 लाख पे अगर आपने 18 लाख रुपए कमाया तो आपकी जो रिटर्न्स बनती है that is 80% return. Now अभी अगर इस पे आप CAGR कैलकुलेट करेंगे तो उसका एक डिफरेंट फॉर्मूला होता है जिसमें कि future value divided by present value divided by present value minus जो आपका टाइम पीरियड है। सो, आपका टाइम पीरियड जो है वो 12 साल लगे, तो it means आपका जो CAGR है वो कितना आएगा। तो ये कैलकुलेटर है, 10 लाख रुपए आपने लगाया, 18 लाख रुपए आपको रिटर्न आया, तो वो रिटर्न जो है 12 साल में CAGR के अकॉर्डिंगली अगर वो फॉर्मूला कैलकुलेट करें तो that is 5%। तो ये बात कर रहे हैं हम लोग कि अगर आपका जो है सपोज फॉर एग्जांपल आपने अगर यही पैसा सिप के थ्रू लगाया होता, सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू लगाया होता, तो क्या CAGR का जो रिटर्न है क्या वो करेक्ट है, या आपको अपना पैसा म्यूचुअल फंड में अगर सिप के थ्रू लगाना है तो आपको कैसे एनालाइज करना चाहिए उसको। देखिए मैं आपको एक फ़र्क दिखाता हूँ कितना मेजर फ़र्क है। यहाँ पे आपको CAGR का पता लग गया कि return that is 5%, right, annually 5% return, right. तो CAGR आपको क्या दिखाता है, annual growth of return, right, बड़ा सिंपल, वेरी सिंपल। नाउ XIRR की अगर हम बात करें, that is extended internal rate of return, तो ये क्या करता है कि provides the current value of the entire investment. ये आपको करंट वैल्यू प्रोवाइड करता है जो भी इन्वेस्टमेंट्स आपने पिछले 12 साल में की है, राइट। तो अब यहाँ पे मेजर फर्क क्या है, अगर सपोज कीजिए, देखिए यहाँ पे मैंने प्रॉपरली मेंशन किया है कि it is used where many transaction take the places, right. अगर आपने over the over time period आपने अलग-अलग बार पैसा लगाया मार्केट में, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे पैसा लगाया, डिफरेंट डिफरेंट मनी लगाई, तो तब आपका रिटर्न कैसे बनता है, तो उसमें CAGR आपका हेल्प नहीं करेगा, राइट, उसमें आपका हेल्प करेगा XIRR। तो वो कैसे है, at times one can redeem a small amount. कभी आपने मान लीजिए स्मॉल अमाउंट को रिडीम कर लिया, right, on the other hand आपने अपनी इन्वेस्टमेंट्स को पॉज कर दिया थोड़े टाइम के लिए, कुछ महीनों के लिए आपने पैसा लगाया ही नहीं मार्केट में, तो that moment जो है आपको कौन करेक्ट रिटर्न निकाल के देगा, that is the XIRR, right. तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप कभी देखें रिटेल इन्वेस्टर्स क्या करते हैं, रिटेल इन्वेस्टर्स जब पैसा लगाते हैं मार्केट में और वहाँ से अगर कभी डाउनफॉल स्टार्ट हो जाए छः महीने के बाद, तो उन्हें लगता है कि यार नहीं, अभी अपनी इन्वेस्टमेंट्स को पोज कर देते हैं। तो that moment अगर आपने अपनी इन्वेस्टमेंट्स को पॉज किया और उसके बाद आपने थोड़े टाइम पीरियड वेट करने के बाद अपनी इन्वेस्टमेंट्स को रिज्यूम किया, तो that moment जो है आप कैसे कैलकुलेट करोगे कि आपको एक्चुअल रिटर्न क्या है। सो, उसके लिए XIRR जो है that is the best formula into the mutual fund market, कि जहाँ पे आप थोड़ा-थोड़ा धीरे-धीरे करके पैसा मार्केट में लगा रहे हो तो आपको पता कैसे चले कि आपको कितना रिटर्न मिला है। So now move to the next part. This is the calculative value of your 10 lakh rupees which was invested in the 2010 and withdraw in 2022. अगर आपने यही पैसा फॉर, फॉर एग्जाम्पल 144 बार ई एम आईज में लगाया, राइट, हर महीने आपके अकाउंट से पैसा कटा, कितना महीने का आपने 6,945 रुपये का कंट्रीब्यूशन मार्केट में किया, तो 144 महीना पैसे देने के बाद जो आपका रिटर्न आया 18 लाख रुपए का। अब उसका एनुअल रिटर्न क्या निकलता है, आपका एक्चुअल रिटर्न क्या निकलता है, that is 9% to 10%। So this is XIRR। अभी अगर आप, हमने यही कैलकुलेशन किया था CAGR में, तो हमने वहाँ पे लगाया था कि 2010 में अगर किसी कस्टमर ने 10 लाख रुपीस लगाया है, 2022 में विड्रॉ कर लिया, तो 12 साल में उसका CAGR का रिटर्न था that is Only five percent annually, right, five percent annually. लेकिन अगर आप वही पैसा सिप के थ्रू म्यूचुअल फंड में लगाते हैं तो आपका जो रिटर्न है वो नाइन टू टेन परसेंट होता है। देखिए यही फ़र्क है यहाँ पे CAGR और XIRR में। सो, आपको ये डिसाइड करना है कि which one is the better formula, better model for you when you are going to invest your money into the mutual fund market through SIPs, right? So keep learning, keep watching my videos. Thank you so much. और अगर आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर टैग कीजिए, बट देखना स्टार्ट कीजिए कि CAGR के साथ साथ XIRR जो है पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड्स का क्या बोल रहा है, वो आपको ज़्यादा हेल्प करेगा। Thank you so much.